जय माँ बगलामुखी। आज जो मंत्र मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही चमत्कारी है। इस मंत्र का प्रयोग तब होता है जब बैरी आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर दे, जब पानी सिर से ऊपर निकल जाए तब इस मंत्र का प्रयोग करना चाहिए। इस मंत्र का प्रयोग कभी भी किसी निर्दोष का अनिष्ट करने में ना लगाएं। यदि किसी ने आपके साथ पहले कभी कुछ बुरा किया है तो आप इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। माँ बगलामुखी इस मंत्र को शक्ति प्रदान करती हैं और ये इतना सटीक है कि एक बार किसी पर कर दिया तो बंदा रातों रात खटिया पकड़ लेगा। इस मंत्र को बहुत सी जगहों में प्रयोग में लाया जा सकता है। आप इसको कोर्ट कचहरी में प्रयोग में ला सकते हैं। कोई बंदी हो या कोई मुकदमा चल रहा हो तब इस मंत्र का प्रयोग किया जा सकता है। आप इस मंत्र को तब प्रयोग में ला सकते हैं जब कोई बैरी, कोई शत्रु आपकी हानि पहुंचाना चाह रहा हो। इस मंत्र को तब प्रयोग में लाया जाता है जब किसी बैरी को अपंग करना हो। इस मंत्र को तब प्रयोग में लाया जाता है जब किसी दुष्ट आत्मा को, किसी दुश्मन को पैरालाइज करना हो, उसका दिमाग खराब करना हो या किसी को पागल करना हो, तब इस मंत्र का प्रयोग किया जाता है। इस मंत्र की विधि बहुत ही सरल है, लेकिन ये जितना सरल है उतना ही खतरनाक भी है। जो मंत्र जितना पावरफुल होता है वो बैकफायर भी उतना ही जल्दी करता है। तो आप पर इसकी हानि ना हो, इसके लिए आपको इसको पूरी विधि के साथ करना होगा। और ये अगर आप ना कर पाएँ तो हमारे पास दीक्षित पंडितों का एक समूह है जो आपके लिए ये साधनाएं कर देगा। आप व्हाट्सएप पर मेरे नंबर पर मैसेज करें कि हमें ये वाली साधनाएं करवानी है, तो आपको इसकी पूरी जानकारी दी जाएगी। अब जो जिज्ञासु इस साधना को स्वयं करना चाहें उनके लिए मैं बता दूं कि सबसे पहले जो है आपको एक कमरा लेना होगा जो कि चारों तरफ से पीले रंग में रंगा हो। एक ऐसा कमरा जो कि हवादार हो और पीले रंग से रंगा हो। अगर आपके घर में ऐसा कमरा नहीं है तो आप पीले कपड़े या चादर लगा सकते हैं या कोई पर्दे लगा सकते हैं, या फिर आप अपने कमरे की रंगाई भी करा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर पीला रंग अनिवार्य है। इसके बाद आपको दक्षिण दिशा की ओर अपना मुख करके बैठ जाना है और अपने बैठने के स्थान पर जहाँ पर आप आसन लगाएंगे वो आसन ऊन का हो। उस ऊनी आसन पर बैठकर आपको चाकू की धार से अपने बाहर बाहर एक घेरा बनाना है। याद रहे, घेरा आपको चाकू की धार से ही बनाना है। अगर आपके जो मकान है उसमें टाइल्स लगी हो या फिर फर्श बना हो तो आप लाल सिंदूर लेकर भी अपने बाहर बाहर ये घेरा बना सकते हैं। अब इस घेरे को बनाने का मंत्र गौर से सुनिएगा, क्योंकि ये वही घेरा है जो राम ने सीता माता के बाहर बनाया था। जब तक माता इस घेरे के अंदर थी तब तक वो सुरक्षित थी, लेकिन जैसे ही वो इससे बाहर निकली तो रावण ने जो है उनका हरण कर लिया था। तो मंत्र सुनिएगा। आप बांध चाप बांध, दुश्मन का हाथ पैर पांव सारा शरीर बांध। ये बोलते बोलते आपको अपना चाकू जो है वो अपने चारों तरफ घुमाना है, एक गोला सा बनाना है अपने बाहर बाहर। इसके बाद आकाश बांध पाताल बांध, दुश्मन का हाथ पैर पांव सारा शरीर बांध। ये बोलते बोलते आपको अपना चक्कू अपने बाहर बाहर घुमाते रहना है। ये बोलते जाएं और अपने बाहर बाहर एक सर्कल बनाते जाएं।
इसके बाद आपको जब ये ये पूरा मंत्र तो मैं आपको यहाँ पर नहीं बता पाऊँगा, इसके लिए आपको विजिट करना होगा सरस्टॉप्स डॉट कॉम, तो आपको ये पूरा मंत्र मिल जाएगा। अब इसके बाद जब ये घेरा पूरा बन जाए तो आपको पीली हल्दी की गांठ, जिसमें कि इक्यावन गांठें हों, वो आपको ले लेनी है। और अपने बाहर बाहर जो आपका कमरा होगा, जो भी आप जहाँ पर भी किसी गुफा में हो, किसी मंदिर में हो, तो उस जगह को आपको पवित्र करना है। पवित्र करने के लिए क्या करना है, आपको थोड़ा सा गंगा जल लेना है और यह मंत्र बोलना है। ओम अपवित्र पवित्रो वा सर्वावस्थांगतोपि वा स्मृत पुंडरीकाक्षां च बाह्य च भ्यांतर सूची। तीन बार ये मंत्र बोलकर आप शुद्धि कर लीजिए अपने भीतर की और अपने बाहर की। जब शुद्धि हो जाए तो उसके बाद आपको बैठ जाना है जप करने। सबसे सरलतम है, आपको एक हल्दी की माला लेनी है, पीली होनी चाहिए, आपके वस्त्र पीले होने चाहिए, जो भी माता को आप अर्पित करेंगे वो भी पीला होना चाहिए। यूँ समझिए कि आपके आसपास जहाँ आपकी नज़र जाए वो सारी चीज़ें पीली होनी चाहिए। अब जिस तरह से माता की आराधना करते हैं वो आपके ऊपर आप किस तरह करते हैं, लेकिन जो विधि है वो ऐसी है कि सब कुछ पीला होना चाहिए और पीला वस्त्र होना चाहिए, पीला ही आसन होना चाहिए, पीला ही आपका जो धूप है, घी हुआ, वो सारा कुछ पीला होना चाहिए। इसके बाद आपको पीली हल्दी की गांठ से इक्यावन गांठें जो होती हैं उनसे जितनी मालाएं आप कर सकें वो आपको जपनी शुरू कर देनी है और इसको आप इकतालीस दिनों तक करें तो यकीन मानिए पहले ही दिन से आपको असर दिखना शुरू हो जाएगा। तो मंत्र को गौर से सुनिएगा, क्योंकि इसमें ज़रा सी भी त्रुटि आपकी साधना को विफल कर देगी। तो मंत्र को आप ज़रा गौर से सुनिएगा, क्योंकि मंत्र में त्रुटि अर्थात आपका जो भी क्रियाकलाप है वो सब विफल हो गया। मंत्र है ओम ह्लीं बगलामुखी सर्वदुष्टानां वाचां मुकुटं स्तंभय जीवां कीलय कीलय बुद्धि विनाशय ह्लीं ओम स्वाहा। जब इस तरह की निपुणता आ जाए तब आप मंत्र जाप करना शुरू कीजिएगा। कई लोगों को मैं देखता हूँ कि हाथ पे लिखा होता है या फिर किसी पर्चे पे लिखा होता है और उसको पढ़ पढ़ के बोल रहे होते हैं। तो ऐसे में जो शक्ति है, जो चीज़ें हैं, वो काम नहीं करती हैं। जब एक सटीक लय में आप किसी मंत्र का गुंफन करते हैं तो उससे चमत्कार होते हैं इस सृष्टि में।
मंत्र अपने आप में शक्तियां लेकर उत्पन्न होते हैं। उनकी शक्तियों को उजागर करने के लिए उनका गुंफन सही तरीके से होना चाहिए। ओम ह्लीं बगलामुखी सर्वदुष्टानां वाचा मुखपदम स्तंभय जीवां कीलय कीलय बुद्धिं विनाशय ह्लीं ओम स्वाहा। ओम ह्लीं बगलामुखी सर्वदुष्टानां वाचा मुखपदम स्तंभय जीवां कीलय कीलय बुद्धिं विनाशय ह्लीं ओम स्वाहा। ओम ह्लीं बगलामुखी सर्वदुष्टानां वाचा मुखपदम स्तंभय जीवां कीलय कीलय बुद्धिं विनाशय ह्लीं ओम स्वाहा। तो ऐसा भी नहीं है कि आप भाग रहे हो मंत्र के साथ, लेकिन ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि आप कछुए की चाल चल रहे हैं। एक लय में आपको मंत्र बोलते जाना है। तो जब आप एक सटीक फ्रीक्वेंसी पे आएंगे, जिस तरह से रेडियो होता है, उस रेडियो की जब हम उसको फ्रीक्वेंसी को सेट करते हैं, जब वो स्टेशन से अपने संपर्क बनाता है तभी जाके आवाज़ आती है। ठीक उसी प्रकार यदि आपने उस फ्रीक्वेंसी को समझ लिया कि भगवती के साथ तालमेल कैसे बनाना है, कैसे वहाँ तक पहुँचना है, तो आपका मंत्र पहले ही बार में लग जाएगा। जो तत्वज्ञानी हैं वो समझते हैं कि परमेश्वर से किस तरह से लिंक बनाया जाए, और उनको किसी भी मंत्र का सहारा लेना नहीं पड़ता। बस आंख बंद की और वो उनसे साक्षात्कार कर लेते हैं। लेकिन अभी जो आम लोग हैं, जो आम जनता है, जिनका दूर दूर से साधनाओं का कोई भी लेना देना नहीं है, वो सरलतम विधि जो मैंने आपको बताई है इस तरीके से कर सकते हैं। और यदि इसको करने में किसी भी प्रकार की कोई कठिनाई आए, कोई दिक्कत आ रही हो, तो इसको न कीजिएगा, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जैसे कि जो सरल मंत्र होते हैं उनको तो कोई भी कर सकता है, लेकिन मारण, उच्चाटन और विदेशन, ये क्रियाएं ऐसी होती हैं जिसमें कि एक दक्ष गुरु चाहिए होता है। और यदि कोई भी मंद बुद्धि इस प्रयोग को करेगा तो जो रिजल्ट है उसकी जगह हानि भी हो सकती है। तो इन जितनी भी विद्याओं को खेल मत समझिएगा, ये सारी चीज़ें इस धरा पर काम करती हैं और मैंने इससे चमत्कार होते हुए अपनी आंखों के सामने देखे हैं।
जो भी चीज़ें मैं बताता हूँ ये सारी की सारी प्रूफ किए हैं हमने, उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ। तो किसी भी तरह का किसी को टेस्ट करना हो तो इसका मत कीजिएगा। ये सारी यूँ समझिए कि गोले बारूद से भरी पड़े हैं ये सारी चीज़ें। एक बार छोड़ दिया तो सामने वाला ख़त्म है। लेकिन किसी का अनिष्ट ना करें और किसी का अनिष्ट करने के लिए इन साधनाओं का प्रयोग ना करें। अगर आपकी जान पर बनाई हो, कोई बैरी, कोई ऐसा, कोई ऐसे पद पर बैठा हो जिसका आप कुछ ना कर पा रहे हो, तो उस पर आप ये क्रिया कर सकते हैं। और मेरा यकीन मानिए, चाहे वो कितना ही बड़े पद पर क्यों ना बैठा हो, एक रात में ये चीज़ अपना काम कर देगी। किसी भी तरह की जानकारी के लिए कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर। धन्यवाद।